हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे हम कि आपके जो पार्टनर हैं वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक ये है और ये रीडिंग सबके लिए होगी, चाहे आप कांटेक्ट में हैं, चाहे आप नो कांटेक्ट में हैं, चाहे आप लेस कांटेक्ट में हैं, ठीक है, सबके लिए होगी ये रीडिंग। और इसमें हम देखेंगे टोटली कि आपके जो पार्टनर हैं वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, ठीक है। सो पॉजिटिव होकर के ये रीडिंग को देखिएगा, अपने मन में कोई निगेटिविटी लेकर के ये रीडिंग को मत देखिए। थोड़ा सा रीडिंग देखने से पहले पानी पी लीजिए ताकि आपका जो दिमाग है थोड़ा सा शांत हो जाए और थोड़ा फोकस अच्छे तरीके से आपका बन पाएगा, ठीक है। सो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं क्या कार्ड्स बताते हैं आपके। ओके, गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, मुझे गाइड करें। ओके, गाइड करें एंजल्स। ओके, ठीक है, देखते हैं कार्ड्स। विस्डम का कार्ड है। ओके, ट्रुथ का कार्ड है। Okay, disconnect number four. Okay, number six and number nine, suffering in silence. Bottom of the deck देखें तो हमें मिलता है मेंटल कॉन्फ्लिक्ट, नंबर टू का कार्ड है। ओके, <clears throat> सो यहाँ की एनर्जी के अनुसार से मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आप दोनों के कनेक्शन में ना काफ़ी उतार चढ़ाव आपको देखने को मिले हैं। ऐसा लगता है जैसे कि आपके पार्टनर कभी बोलते हैं कि हाँ ठीक है हम दोनों कंटिन्यू करेंगे, कभी बोलते हैं कि ना नहीं हो पाएगा, फैमिली राज़ी नहीं होगी, बहुत सारे कुछ चीज़ें ये पर्सन बोलते होंगे।
मैं यहाँ पे यही देख पा रही हूँ कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में ना थोड़ा सा आपके पार्टनर का माइंड स्ट्रेस में ज़रूर है, क्योंकि यहाँ पे इनके मन में ही काफ़ी ज़्यादा लड़ाइयाँ चल रही हैं। ऐसा लगता है कि ये पर्सन क्या करे क्या ना करे, डिसीज़न इनको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो पर्सन है जब देख रहे हैं अपने डिसीज़न्स को, अपने फीलिंग्स को, तो कहीं ना कहीं इनको वो अकेलापन, वो खालीपन नज़र आ रहा है और ऐसा लगता है जैसे कि कुछ खालीपन सा है लाइफ में, कुछ ऐसा ज़रूर है जिसको ये जो पर्सन है आ, नहीं देख पा रहे हैं या नहीं रीड कर पा रहे हैं। कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर हैं। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर आपको लेकर, अपनी फीलिंग्स को लेकर, अपने इमोशंस को लेकर के, देखिए मुझे काफ़ी अलग सी वाइब, अलग सी एनर्जी को ये पर्सन क्रिएट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में थोड़ा एक जो होता है ना कि कनेक्शन है ना, डील करना, वो कनेक्शन कहीं ना कहीं वो आप लोग डील नहीं कर पा रहे हो। यहाँ आपके पार्टनर को थोड़ा सा अंदर से ये कॉन्फिडेंस लेवल जो है ना इनका बहुत बहुत लो जा रहा है, कॉन्फिडेंस लेवल काफ़ी लो जा रहा है। ऐसा लगता है जैसे कि आपके जो पार्टनर हैं एकदम से अपने कॉन्फिडेंस लेवल को संभाल नहीं पा रहे हैं, अपने आप को नहीं संभाल पा रहे हैं, अपनी फीलिंग्स को नहीं संभाल पा रहे हैं। देखिए ये जो पर्सन है ना कुछ डिसीज़न तो लेना चाह रहे हैं, लेकिन डिसीज़न क्या परफेक्ट रहेगा इनके लिए, इनके लिए अलग से ये तय करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि एक तरफ आपके बारे में सोचना और दूसरी तरफ अपने बारे में सोचना, ये काफ़ी मुश्किल लग रहा है इनको। देखिए मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि पर्सन को अभी फ़िलहाल किसी के गाइडेंस की ज़रूरत है। इस पर्सन को ये महसूस हो रहा है कि इनको किसी ना किसी से डिस्कस करनी चाहिए और ये पर्सन डिस्कस कर भी रहे हैं, किसी ऐसे पर्सन से डिस्कस कर रहे हैं जिसके पास बहुत ज़्यादा नॉलेज है, काफ़ी एक्सपीरियंस पर्सन है वो। हो सकता है कि वो कोई एडवोकेट हो। ऐसा भी दिखता है जैसे कि आप दोनों के बीच में काफ़ी क्लैरिटी लाने में ये इंसान काफ़ी हेल्प करेगा आपके पार्टनर की, इनको ऐसा लगता है, क्योंकि इस पर्सन को जब भी इस पर्सन ने देखा है तो इस पर्सन ने बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम को जो है आ, सही किया है, सॉल्यूशन निकाला है। और मुझे ये दिख रहा है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो एक तन्हा तन्हा सी फीलिंग्स, तन्हा तन्हा से इमोशंस वो नज़र आ रहे हैं।
मुझे ऐसा लगता है जैसे ये पर्सन का जो है ना यहाँ पे एक एक विज़न रहा है, या कहें तो एक बहुत ही ज़्यादा क्लियर थॉट रहा है कि आपके साथ एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन को बनाए ये पर्सन। स्ट्रांगली ये पर्सन आपके साथ जो भी कनेक्शन को बनाना चाहते हैं वो इस कनेक्शन को बनाए और आपके साथ अपने कनेक्शन को जिए ये पर्सन। यहाँ पे ये पर्सन कहीं ना कहीं आपको लेकर के, अपने लाइफ को लेकर, अपने फीलिंग्स को लेकर के ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा डीप लेवल में सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे ऐसा भी फील हो रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में ट्रुथ का कार्ड है। एकदम से काफ़ी ज़्यादा क्लैरिटी दिख रही है कि आपके जो पर्सन है ना, ये देखिए ये पर्सन जो है ना अपने कनेक्शन को लेकर के काफ़ी पॉजिटिव हैं और इस कनेक्शन में जो आ, जो चीज़ें हैं कहीं ना कहीं ये एक आ, एक ऐसा सपना देख रहे हैं जो कि काफ़ी मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं है आप दोनों का कनेक्शन। जैसे कि आप दोनों का कास्ट अलग हो सकता है जिसकी वजह से इनकी फैमिली एग्री ना करे, लेकिन फिर भी अपनी फैमिली के अगेंस्ट जा कर के आपके लिए स्टैंड लेना वाकई में अलग सी एनर्जी मुझे फील हो रही है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर इस कनेक्शन की सच्चाई को जानना चाहते हैं, इस रिश्ते में क्या है और डीप वो जानना चाहते हैं आपके पार्टनर। इसके लिए पर्सन काफ़ी ट्राई भी करते हुए दिख रहे हैं। यस, ये पर्सन बैलेंस बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं, बैलेंस करते हुए दिख रहे हैं। आपको जस्टिस कहीं ना कहीं ये पर्सन देते हुए दिख रहे हैं। आपके साथ जस्टिस करना इनका एक कर्तव्य दिख रहा है इनको। ऐसा लगता है जैसे कि ये पर्सन अगर जस्टिस नहीं करेंगे तो ये पर्सन अपने आप को ज़िंदगी भर माफ़ नहीं कर पाएंगे। जो आप डिज़र्व करते हो वो आपको नहीं देंगे तो ये पर्सन अपने आप को ज़िंदगी भर माफ़ नहीं कर पाएंगे। ऐसी फीलिंग्स, ऐसी वाइब मुझे नज़र आ रही हैं। देखिए ये पर्सन ये पर्सन अभी फ़िलहाल इन्होंने अपने आप को सेपरेट कर लिया है, किसी से कुछ बातें नहीं, किसी से कोई कनेक्शन नहीं। कहीं ना कहीं ये पर्सन ने अपने आप को एक जो होता है ना कि इनको अपना खुद का टाइम चाहिए, क्योंकि जो डिसीज़न लेना है ना उसके लिए काफ़ी सोच विचार करना होगा। और ये पर्सन अलग अलग लोगों के थॉट्स को सुनते रहेंगे तो कन्फ्यूज़न बढ़ती जाएगी। सो, ये पर्सन सोच रहे हैं कहीं ना कहीं अपने आप को सेपरेट करने के बारे में कि अभी फ़िलहाल दस दिन पंद्रह दिन किसी से ना मिलना जुलना, किसी से कुछ नहीं, कोई बातचीत नहीं, ना फ़ोन पे किसी के साथ चैटिंग करना, कोई सोशल मीडिया को यूज़ ना करना। कहीं ये पर्सन डिसकनेक्ट होने की बात सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। इनको ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होना है उन सारी चीज़ों में, थोड़ा सा अपने आप को रिलैक्स करना है, क्योंकि मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन को नींद भी नहीं आ रही है आजकल अच्छे तरीके से। सोना तो सबका होता है, लेकिन एक चैन की नींद आना, एक सुकून आना, वो नहीं आ पा रहा है आपके पार्टनर के अंदर। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो है ना, यहाँ पे आ, ऐसा दिखता है जैसे कि आपके पार्टनर ने सोचा ज़रूर है कि कुछ टाइम के बाद हम इस रिश्ते में आ, कहीं कुछ पॉजिटिव सा एक्शन लेंगे, डिसीज़न लेंगे, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि बैलेंस बनाना पड़ेगा आपके पार्टनर को। ये ज़रूर इनके अंदर फीलिंग्स है कि इनको बैलेंस बनाना पड़ेगा, इनको रिश्ते को सही करना ही ज़्यादा बेहतर रहेगा, रिश्ते को सही करके और मेंटेन करना काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। सो कहीं ना कहीं ये जो रिलेशन है ना, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है, काफ़ी पॉजिटिव है। देखिए ये person equal give and take करने के लिए भी सोचते हुए दिख रहे हैं, जैसे कि आपको भी एहसास ना हो कि आपने ज़्यादा टाइम दिया है या ज़्यादा कुछ दिया है तो आपको कुछ ज़्यादा मिलना चाहिए इनसे। सो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ये पर्सन के अंदर मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन थोड़ा सा इस बारे में सोचते हुए ज़रूर दिखाई दे रहे हैं कि अभी तक आपने क्या किया है, ठीक है, और अभी तक आपका क्या रिएक्शन रहेगा, क्या कुछ फीलिंग्स रहेंगी, इमोशंस रहेंगी, सारी कुछ चीज़ें जो है ना यहाँ पे जो है करते हुए दिख रहे हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर को आपके साथ जो रिलेशनशिप है ना उसको उसको मेंटेन करना है। देखिए आपके पार्टनर किसी से डिस्कस नहीं करना चाहते हैं अब इस मामले में, क्योंकि आ, क्योंकि इनको लगता है कि क्या डिस्कस करूँ, क्या ही डिस्कस करूँ, क्योंकि किसी से ये पर्सन कह करके भी कुछ नहीं कर पाएंगे, है ना। अपना दर्द, अपनी तकलीफ़ ये पर्सन किसी से कहेंगे भी ना, तो मुझे जहाँ तक लिख रहा है कि ये पर्सन वो दर्द, वो तकलीफ़ किसी से वो नहीं कह पाएंगे जो इनके दिल में है, जो इनके दिल की फीलिंग्स हैं, ठीक है। आ, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना, आ, कहीं ना कहीं एक आ, आपके पार्टनर एक बेचैनी को झेलते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लगता है कि जैसे कि आपके लिए बेचैनी हो रही है और वो बेचैनी जो है ये पर्सन मतलब बर्दाश्त कर रहे हैं, बस क्या करे ये पर्सन, कोई और रास्ता नहीं है ना इनके पास। सो ये कहीं ना कहीं ये पर्सन अपनी बेचैनी को बर्दाश्त करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ऐसा लगता है जैसे कि आ, कोई इनको समझने वाला नहीं है या कोई इनको नहीं समझ पाएगा, इनकी फीलिंग्स को कोई नहीं समझ पाएगा। सो वो मुझे ख़ास तौर से दिख रहा है।
ठीक है, सो यस, मुझे ऐसा फील हो रहा है। विजडम की एनर्जी गाइड करें, विजडम की एनर्जी क्यों है, विजडम की एनर्जी क्यों है, गाइड करें एंजल्स। किंग ऑफ वॉन्ड्स, एकदम से मैंने पहले भी कहा कि ये जो पर्सन है काफ़ी स्पिरिचुअल पर्सन से या काफ़ी एक्सपीरियंस वाले पर्सन से ये पर्सन अपने मन का बोझ कहते हुए दिखाई दे रहे हैं और उन्हीं से सजेशन लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। सो, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक एक जो कनेक्शन है, जो भी कनेक्शन है ना, फोर ऑफ स्वॉर्ड्स, इस पर्सन ने काफ़ी सोच विचार किया है और कहीं ये पर्सन जो है ना आपसे दिखावे के लिए दूरी बना रहे हैं या कहें तो आपको नहीं दिखाना चाहते हैं कि इनका ध्यान है या ये पर्सन आपको देख रहे हैं या आपके बारे में इनको पता है आप क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो, क्या कर कैसे कर रहे हो, सारी चीज़ें जो है ना यहाँ पे इस पर्सन को रियलाइज़ हो रहा है। ये पर्सन रियलाइज़ कर रहे हैं। मुझे यहाँ पे ख़ास तौर से ऐसा दिख रहा है कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा रियलाइज़ कर रहे हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि काफ़ी ज़्यादा रियलाइज़ कर रहे हैं ये पर्सन। बहुत सारी चीज़ों को सोच करके करना और बहुत सारी चीज़ों को देख करके करना इनके अंदर मुझे नज़र आ रहा है। ठीक है, एक न्यू बिगनिंग की एनर्जी भी दिखाई दे रही है, आपके पार्टनर सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं एक न्यू बिगनिंग को, जैसे कि ऑफ़र करे ये पर्सन तभी आपके साथ जस्टिस होगा। ऑफ़र ये पर्सन अगर नहीं करते हैं आपको तो इनको नहीं लगता है कि ये पर्सन जो है ना जस्टिस करेंगे या जस्टिस कर रहे हैं, ना आपके साथ नहीं ये अपने साथ, ये पर्सन जस्टिस नहीं कर रहे हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन जस्टिस नहीं कर रहे हैं अपने साथ। इस पर्सन को ये रियलाइज़ हो रहा है और कहीं ना कहीं ये जो रियलाइजेशन है ना दिल से हो रहा है इनको, और इसीलिए ये पर्सन एक न्यू बिगनिंग की तरफ जो है ये पर्सन जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखिए ये जो पर्सन है ना, इनकी एनर्जी मुझे काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है कि ये पर्सन कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा तवज्जो देते हैं अपनी लाइफ में, या कहें तो अब जो है ना इन्होंने देख करना आ, सीख लिया है आपको, एक आपकी वैल्यू करना या आपको आ, एक आ, वैसा पर्सन समझना या फिर कहें तो आपके जो भी चीज़ें हैं उनको सामने लेकर के आना, ये पर्सन की एनर्जी मुझे फील हो रही है। यस, आपके पार्टनर आपको अभी फ़िलहाल मिस भी बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, बहुत मिसिंग एनर्जी है। लेकिन ये पर्सन ये भी सोच रहे हैं कि क्या करूँ, मेरा करना कुछ सही रहेगा या नहीं रहेगा, या मुझे इंतज़ार करना चाहिए, क्योंकि इनके जो सपने रहे हैं आपको लेकर के वो कहीं ना कहीं बिखर से गए हैं और इनके पास बहुत कुछ हो सकता है, बहुत कुछ कर सकते हैं ये पर्सन, लेकिन अभी जो है ना फ़िलहाल ये आपके दूर जाने से या आपके इग्नोर करने से ये पर्सन को काफ़ी तकलीफ़ हो रही है, काफ़ी पेन हो रहा है इस पर्सन को। ऐसा लगता है कि जैसे कि ये पेन से वो बाहर ही नहीं निकल पाएंगे, कैसे निकल पाएंगे, ठीक। ये पर्सन को लगता है कि यार मुझसे ना हो पाएगा, मैं नहीं निकल सकता या नहीं निकल सकती, क्योंकि कहीं ना कहीं ये पर्सन एफर्ट नहीं डाल रहा है ना। ये पर्सन ये पर्सन को मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन ने अपने आप में कहीं बहुत खूबसूरत सा आ, जो है विजुअलाइजेशन किया था, बहुत खूबसूरत सी दुनिया बसाई थी, लेकिन वो खूबसूरत सी दुनिया सिर्फ सपने में ही रह गई। कहीं ना कहीं वो पॉजिटिविटी जो है ना यहाँ पे आई नहीं है। सो मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि यस, आपके रिश्ते में थोड़ा बहुत जो एक होता है ना कि जो वो चीज़ें होनी चाहिए ना, वो चीज़ें हो नहीं पाई हैं, और वो चीज़ें नहीं होने की वजह से भी थोड़ी चीज़ें एकदम से जो एक बदल जाना है वो भी मुझे नज़र आ रहा है आपके पार्टनर का, ठीक। सो ये पर्सन काफ़ी स्ट्रेस लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, काफ़ी स्ट्रेस में आते हुए दिखाई दे रहे हैं आपके पार्टनर, ठीक है। Okay, five of swords and three of cups. देखिए, होने को तो बहुत कुछ हो चुका है आप दोनों के बीच में, कहें तो मिसअंडरस्टैंडिंग्स बहुत ज़्यादा हुई हैं, लड़ाई झगड़े भी बहुत हुए हैं, तू तू मैं भी बहुत हुई। ऐसा लगा जैसे कि अब सब कुछ ख़त्म, अब कुछ स्टार्ट नहीं होगा, कुछ स्टार्ट ही नहीं करना है, बस यहीं से the end करो और कुछ नहीं। बस आपका आपका दिमाग यही रहा कि नहीं अब नहीं करना है स्टार्ट। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर ने आपको बहुत बुरी तरीके से हर्ट किया है, बहुत बुरी तरीके से आपके पार्टनर ने आपको जो है ना हर्ट किया है। और कहीं ना कहीं मैं देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर को एक जो फील हो रहा है ना, ये कहीं आ, आ, अंदर से आ, अंदर से जो एक खालीपन सा फील हो रहा है ना, वो मुझे नज़र आ रहा है आपके कार्ड्स में। ऐसा लगता है जैसे कि फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी दिख रही है। आपके पार्टनर को आपके साथ जो भी कनेक्शन है, जितनी भी एनर्जीज़ हैं, कहीं ना कहीं एक जो जो कनेक्शन है ना, ये पर्सन काफ़ी फ्रस्ट्रेट हैं, काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हैं। मुझे ऐसा लगता है जैसे कि आपके पार्टनर को जो है डिस्टर्बेंस हो रही है। और देखिए ये पर्सन कहीं ना कहीं पुरानी बातों को लेकर के काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं अभी फ़िलहाल। जैसे इतना प्यारा रिलेशन और इतना ज़्यादा जहरीला अब हो जाना कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को जो है ना वो तोड़ रहा है, ठीक है। ये पर्सन अपने आप को स्ट्रॉन्ग दिखा रहे हैं कि अभी इनको स्ट्रॉन्ग रहना है, अभी इनको बिल्कुल भी ढीला नहीं पड़ना है, वरना ये पर्सन ढीले पड़ गए तो फिर समझो कि इनकी टाई टाई फिस है ना। सो यस यस ये जो पर्सन है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सी फीलिंग्स रख रहे हैं, लेकिन ये पर्सन अपने आप को काफ़ी प्रैक्टिकल दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। सो ये उनकी एनर्जी नज़र आ रही है। देखते हैं अब आपकी एनर्जीज क्या हैं। आपके लिए मात्र थ्री कार्ड्स, ओके। मेरे व्यूअर्स के लिए गाइड करें, सिर्फ थ्री कार्ड्स दीजिएगा। क्या सोच रहे हैं अपने पार्टनर के लिए ये? Heart chakra, okay, emotionally withdrawal and shadow का कार्ड है। Bottom of the deck, oh my god, आप इतने ज़्यादा परेशान हो, इतने ज़्यादा परेशान। कहते हैं ना कि आपकी लव लाइफ में बहुत आपने कुछ चीज़ें झेली हैं, बहुत स्ट्रेस, बहुत धोखे, बहुत कुछ ऐसी चीज़ें झेल ली हैं आपने कि मतलब उसकी कोई हद नहीं है। बहुत कुछ चीज़ें आपने झेल ली हैं, ठीक है। ऐसा लगता है जैसे कि जो चीज़ें होनी चाहिए थी वो हुई नहीं, जो चीज़ें नॉर्मल हो जानी चाहिए थी वो अभी तक नहीं हुई हैं और आपको लाइफ में काफ़ी परेशानियां देखने को मिली हैं। बहुत स्ट्रेस फील हो रहा है आपको काफ़ी। आपने अपनी लाइफ में इतना ज़्यादा धोखा कभी नहीं खाया, इतना ज़्यादा स्ट्रेस कभी नहीं लिया जितना कि आप इस रिलेशनशिप में आ कर के ले रहे हो। अपने आप को ब्लेम कर रहे हो, गिल्ट फील कर रहे हो, समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे है, क्या है, कोई आइडिया नहीं लग रहा है आपको। एकदम से मुझे ऐसा लगता है जैसे कि आपकी जो पर्सनल लाइफ है कहीं ना कहीं एक आ, बहुत जैसे होता है ना कि लव लाइफ में एकदम से आपको कभी खुशी मिली ही नहीं है। आपके पार्टनर ने आपको इस तरीके से तोड़ दिया है कि अब जो है आपने अपने आप को इमोशनली कहीं ना कहीं इस रिलेशनशिप से अलग करना स्टार्ट कर दिया है। आपको ये पर्सन ने बहुत बुरी तरीके से ज़ख्मी किया है। ऐसा लगता है जैसे कि आपके मन में हज़ार क्वेश्चंस हैं, हज़ार जवाब भी हैं, हज़ार सवाल हैं तो, लेकिन यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपको फिर भी उन सवालों के जवाबों से कुछ ये नहीं अंतर पड़ रहा है।
कहीं आप बहुत बहुत परेशान हो, मेंटली फिज़िकली एकदम हर तरीके से आप परेशान हो गए हो। आपको लगता है कि ये मेरी लाइफ में क्यों होता है या क्यों हो रहा है, बार बार मेरी खुशियाँ मुझे मिलने से पहले ही है ना ख़त्म हो जाते हैं, मेरी खुशियाँ मुझसे दूर हो जाती हैं। सो यस, आपके मतलब आपका कुछ ऐसा चल रहा है ना कि मतलब अब अनएक्सपेक्टेड है ये ये कैसे हो रहा है, ठीक है। आप ये सोच करके काफ़ी परेशान हो कि अरे यार ये हो कैसे रहा है, क्यों हो रहा है, ठीक है। सेवन ऑफ कप्स, यस, यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके पार्टनर को आपके साथ जो आपके साथ जो रिश्ता है ना, देखिए ये पर्सन कहीं ना कहीं सेवन ऑफ कप्स काफ़ी कंफ्यूजन में है। देखिए आप कंफ्यूजन में हो, सॉरी मैं आपकी बातें कर रही हूँ और <laughs> आप बहुत कंफ्यूजन में हो कि आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि आपकी लाइफ का सवाल है, है ना, आपकी लाइफ के आ, सवाल के ऊपर डिपेंड करता है सब कुछ। सो यस, आप कंफ्यूजन में हो कि आपको क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए आखिर। पेज ऑफ स्वॉर्ड्स, यस, आपको जो है ना यहाँ पे टेंशन भरी पड़ी है कि मुझे क्या आ, इस रिश्ते के लिए तैयार होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, क्योंकि इस रिश्ते में ऑलरेडी काफ़ी ऑब्स्टिकल्स आपने देख लिए हैं, काफ़ी इश्यूज़ आपने देख लिए हैं और वो सारी चीज़ें देख देख करके आपका दिमाग घूम रहा है। आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है कि आप कब तक इंतज़ार करोगे, कब तक इस पर्सन का इंतज़ार करोगे, और वो भी ऐसे, ठीक है, वो भी ऐसे ऐसे पर्सन का इंतज़ार जो कि जिसको कोई आ, मतलब नहीं है और आ, क्या करें ऐसे रिश्ते का जिसमें आपके पार्टनर आपको गाली देते हैं, आपको मतलब पूरी तरीके से रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, जो रिस्पेक्ट आप डिज़र्व करते हो आपको रिस्पेक्ट देते नहीं हैं वो। सो ऐसे रिलेशनशिप में रहने से क्या फ़ायदा। आपको कभी-कभी ये भी लगता है कि यार क्या करूँ मैं, थोड़ा सा आपको मेंटली डिस्टर्बेंस होता है, लेकिन आ, क्या कर सकते हैं, है ना, आपको ये भी लगता है। तो कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा आ, थोड़ा सा अपने आप को अकेलापन फील कर रहे हो, लेकिन फिर भी आप डील कर रहे हो कुछ चीज़ों से, ऐसा दिख रहा है मुझे। देखो आप सोशल मीडिया के थ्रू अपने पार्टनर से कनेक्ट हो रहे हो और सोशल मीडिया के थ्रू ही कनेक्शन बनाने की कोशिश कर रहे हो आप। मुझे यहाँ पे ख़ास तौर से ऐसा दिख रहा है कि आप अपने पार्टनर को लेकर के बहुत सीरियस हो और नहीं चाहते हो आप अपने पार्टनर को छोड़ना, लेकिन फिर भी आपके मन में वो चीज़ें हैं कि मैं ये करूँगी या वो करूँगा तो ये हो सकता है, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे कि आप थोड़ा सा कंफ्यूजन में हो कि आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। सो ये है आपकी रीडिंग, आज की रीडिंग। रीडिंग को करती हूँ ख़त्म, थोड़ी सी शॉर्ट रीडिंग बनाई मैंने, क्योंकि रीडिंग करते करते मैं थक गई हूँ आज। <laughs> सो मिलते हैं फिर आपसे किसी नई रीडिंग में। tarot क्लास की जानकारी के लिए संपर्क कीजिए और tarot रीडिंग के लिए भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं फिर किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।